ही गाईज आज हम बात करने वाले हैं न्यू मून एनरजी न्यू मून आज की रात को आपको क्या करना है जिससे आप अपनी विशिस को एंड डिजायर्स को बहुती जल्दी मैनिफस्ट कर ले वेल आपको मैं आज कोई रिचूल या कोई पर्टिकुलर मैथड नहीं बताऊं आज के दिन आज की रात आपको सिर्फ और सिर्फ अपने अंदर के emotional baggages को release करना है जितने भी आपके mind में thoughts हैं जो unwanted है, negative है, limiting beliefs है, उन सब को release करें आज आपको इतनी दिल से affirmations को practice करना है न कि वो इतनी जल्दी आपकी life में असर करें कि आपको धहरान हो जाएं because आप उतने powerful हो कि आप कोई भी चीज बहुत ही जल्द manifest कर सकते हो, so just use your own power, ठीक है, आज आपको सबसे पहले अपने life को थोड़ा सोची के right now ऐसा क्या है जो आपको bother कर रहा है, आपके अंदर ऐसा क्या है, अगर आप past को लेके अभी भी regret कर रहे हो, guilty कर रहे हो, या कुछ आपको ऐसा, you know, thoughts, ऐसा कुछ भी आपको feel हो रहा है, जो जिससे आप sad हो, just release it right now, let go का time आगया है, action लेने का time आगया है, okay, अगर आप अपनी present जो situation है, उसको ठीक करने के लिए कोई action नहीं ले रहे, and just you are complaining about the current situation, then this is the big mistake, ठीक है, तो आज आपको ये भी एक resolution लेना है, आज आपको ये भी चीज़ करनी है, कि आप complaints करना बंद करेंगे, and आज से आप gratitude practice करेंगे, so just count your blessings, दूसरी चीज़, future की जिनता करना भी बंद करना है, जितने भी लोग है, जो future की जिनता कर रहे है, outcomes को control कर रहे है, and just उसी चीज़ों में वो बहुत जादा उल्जे हुए है, then just you know, stop right now, just be in the current moment, have total faith कि आप जो भी desire manifest कर रहे हैं, वो बिल्कुल आपकी life में आएगा, so just believe in yourself, okay, आज आपको Mac believe करना है, that means कि new belief को आपको create करना है, जितने भी old patterns है, thinking patterns है, जितने भी old belief है, जो negative है, limiting है, सब को आज आपको release करना है, रात को सोने से पहले आपको affirmations करनी है, ज वो भी आप daily practice करते हो, वो affirmations आप बोल सकते हो, and साथ में, a very important prayer is Ho'oponopono prayer, जो आपकी life को heal करने के लिए, situation को heal करने के लिए, बहुत ही important है, तो आज आपको Ho'oponopono prayer भी chant करना है, मैंने already एक video upload किया है, आज, new moon energy के ऊपर, जो है, chanting करनी है, आपको, वो भी आप कर सकते हो, chanting, वो वीडियो भी check out करिये, and simply just be happy right now, जितना अपनी energy के उपर काम करेंगे, उतना ही चीज़ों को attract करने लगेंगे, positive चीज़ों को attract करने लगेंगे, तो बस आज के दिन आपको यही चीज़ करनी है, resolution बनाईए, strong intention बनाईए, and सारी negativity को release कर दीचे, and just keep going, keep learning, and keep receiving.